हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं बिनाइन स्क्रोटल लीजन्स की, ठीक है। तो बिनाइन स्क्रोटल लीजन्स में हम बात करेंगे Hydrocele की और Spermatocele की, ठीक है। तो देखिए नाम दोनों एक तरह है, लेकिन इसमें देखिए Hydrocele यानी यहाँ पे फ्लूइड से रिलेटेड कुछ है और यहाँ Spermatocele है, ठीक है। तो यहाँ पे सिस्ट रिलेटेड कुछ है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये क्या होता है बिनाइन स्क्रोटल लीजन्स। तो देखिए testicular masses that can be trans illuminated, ठीक है। तो ऐसे टेस्टिकुलर मासेस जो ट्रांस इल्यूमिनेटेड किए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम जब ये करते हैं, देखिए लाइट जला के, तो यहाँ पे देखिए हमको ट्रांस इल्यूमिनेशन देखने को मिलता है। देखिए इसी को हम बोलते हैं ट्रांस इल्यूमिनेशन, ठीक है। देखिए जब हम लाइट जलाएँगे तो देखिए यहाँ पे हमको ट्रांस इल्यूमिनेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। लाइट बंद करके जब हम टार्च जलाएँगे तो ऐसा होगा। तो ये हो गया। जबकि हम सॉलिड टेस्टिकुलर ट्यूमर में देखते हैं तो वहाँ पे हमको ट्रांस इल्यूमिनेशन नहीं देखने को मिलता है, ये चीज़ यहाँ बताई गई। और उसके बाद फिर सबसे पहले Hydrocele के बारे में बताया गया। तो Hydrocele क्या होता है, देखिए बताया गया कि accumulation of serous fluid within tunica vaginalis. तो ये देखिए ये ट्यूनिका वेजिनालिस होती है, ठीक है। दो लेयर होती है इसकी ट्यूनिका वेजिनालिस की। ये देखिए बिल्कुल ये जो टेस्टिस है ना इससे मिली हुई होती है, ठीक है। तो ये ट्यूनिका वेजिनालिस हुई और ये देखिए नॉर्मल ट्यूनिका वेजिनालिस ऐसे है, ठीक है। लेकिन ये देखिए इस ट्यूनिका वेजिनालिस में देखिए यहाँ पे फ्लूइड भर गया, ठीक है। तो वही यहाँ बताया गया कि accumulation of serous fluid within tunica vaginalis. तो देखिए ट्यूनिका वेजिनालिस में यहाँ पे सीरस फ्लूइड भर गया, इसी को हम Hydrocele बोलते हैं। और ये दो टाइप के होते हैं, एक कंजेनाइटल होता है, एक एक्वायर्ड होता है। कंजेनाइटल को हम कम्युनिकेटिंग बोलते हैं। और क्यों कम्युनिकेटिंग बोलते हैं, तो देखिए due to incomplete obliteration of processus vaginalis, ठीक है। तो ये देखिए प्रोसेस वेजिनालिस, ये देखिए ये जो है ना, ये असल में ना ट्यूनिका वेजिनालिस जो होता है ये पेरिटोनियम का ही पार्ट होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आके ये कंप्लीटली पेरिटोनियम से अलग हो जाता है, तो ऐसा हो जाता है, ठीक है, ये ट्यूनिका वेजिनालिस। लेकिन कंजेनाइटल डिफेक्ट की वजह से ना जब ये ट्यूनिका वेजिनालिस नीचे आता है स्पर्म के साथ, तो डिसेंट ऑफ द स्पर्म के टाइम पे ये रिमेन हो जाती है, ठीक है। ये डक्ट रिमेन हो जाती है और पेरिटोनियम से कम्युनिकेट करती है। इस वजह से यहाँ पे देखिए ये डक्ट पूरी देखने को मिलती है हमको, और ये डक्ट देखिए ये ऐसे होती है, यहाँ पे हमको फ्लूइड देखने को मिलता है। तो इसी को हम बोलते हैं कंजेनाइटल या कम्युनिकेटिंग। तो ये पेरिटोनियम से कम्युनिकेट करता है, तो इसी वजह से हम कम्युनिकेटिंग बोलते हैं। और देखिए वही बताया गया कि due to incomplete obliteration of processus vaginalis. तो ये जो प्रोसेस वेजिनालिस है ना, इसका इनकम्प्लीट ऑब्लिट्रेशन होता है। कंप्लीट हो जाए तब तो ये ठीक रहे, ठीक है, लेकिन इनकम्प्लीट इसका ऑब्लिट्रेशन होता है, इस वजह से हमको कंजेनाइटल या कम्युनिकेटिंग Hydrocele देखने को मिलता है। और common cause of scrotal swelling in infants, infants में स्क्रोटल स्वेलिंग का कॉमन कॉज यही है, ठीक है, कम्युनिकेटिंग Hydrocele या कंजेनाइटल Hydrocele. और उसके बाद फिर बताया गया कि most resolve spontaneously within one year, तो एक साल के अंदर ये अपने आप रिजॉल्व हो जाता है। और उसके बाद फिर एक्वायर्ड की बात की गई, तो जिसको हम नॉन कम्युनिकेटिंग बोलते हैं। तो ये क्या होता है, तो देखिए ड्यू टू इन्फेक्शन, इन्फेक्शन की वजह से या ट्रॉमा की वजह से या ट्यूमर की वजह से।
तो इन सारी वजह से यहाँ पे ये जो है ना, ये डक्ट नहीं परसिस्ट करेगी, ये डक्ट पहले से गायब रहेगी। ये जो नॉर्मल स्वेलिंग है ना इसकी, हमारे ट्यूनिका वेजिनेलिस की, ये इंक्रीज हो जाएगी क्योंकि इसमें फ्लूइड भर जाएगा, ठीक है। तो इसमें फ्लूइड भरने की वजह से ये इंक्रीज हो जाएगी, लेकिन ये पेरिटोनियम से कम्युनिकेट नहीं कर रही है, इस वजह से इसको हम नॉन कम्युनिकेटिंग बोलेंगे। और ये बाई बर्थ नहीं है, इसकी इसी वजह से ये एक्वायर्ड हुआ। तो ये कि एक्वायर्ड या नॉन कम्युनिकेटिंग Hydrocele क्या होता है, ये इन्फेक्शन की वजह से होगा, ट्रॉमा की वजह से होगा या ट्यूमर की वजह से होगा। और टर्म हिमेटोसील if bloody, अगर इसमें ब्लड है ना तो इसको हम हिमेटोसील बोल देंगे, ठीक है। तो ये Hydrocele को हम हिमेटोसील बोल देंगे अगर इसमें ब्लड आ जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Hydrocele. और Spermatocele क्या होता है, देखिए cyst due to dilated epididymal ducts और रेटे टेस्टिस। तो ये देखिए रेटे टेस्टिस या एपिडाइडमल डक्ट में सिस्ट हो जाता है, तो इसी को हम बोलते हैं Spermatocele. और देखिए पैराटेस्टिकुलर फ्लक्चुएंट नोड्यूल अनपल्पेशन, तो जब हम इसको पल्पेट करेंगे ना तो पैराटेस्टिकुलर फ्लक्चुएंट नोड्यूल्स हमको देखने को मिलेगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा Spermatocele और Hydrocele, ठीक है। तो Hydrocele में हम दो टाइप की बात किए, एक कम्युनिकेटिंग या कंजेनाइटल और दूसरा नॉन कम्युनिकेटिंग या एक्वायर्ड, ठीक है। तो ये इस तरह से हमारा ये benign scrotal lesions का टॉपिक कंप्लीट हुआ। तो यहाँ पे देखिए हम सारा कंप्लीट कर दें तो ये देखिए यहाँ पे जो डायग्राम दिखाया गया नॉर्मल है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो है ये पेम्पिनिफॉर्म प्लेक्सिस है, ठीक है, ये पेम्पिनिफॉर्म प्लेक्सिस, और इसमें देखिए रेड वाली टेस्टिकुलर आर्टरी है, और ये देखिए ये वास डिफरेंस है, और ये देखिए ये एपिडाइडमस है, और ये टेस्टिस है, और ये ट्यूनिका वेजिनेलिस है, ठीक है, नॉर्मल है। Hydrocele की कंडीशन देखिए कौन सी है, यहाँ देखिए कम्युनिकेट कर रहा है इसलिए कम्युनिकेटिंग Hydrocele है, ठीक है, या इसी को हम कंजेनाइटल Hydrocele बोलते हैं, ठीक। ये हो गया। और ये देखिए Spermatocele है क्योंकि यहाँ पे सिस्ट का फॉर्मेशन हो गया। और ये देखिए वेरिकोसील है क्योंकि देखिए यहाँ पे वेन में जो है ये प्रेशर इंक्रीज होने की वजह से ये वेन जो है पेम्पिनिफॉर्म प्लेक्सिस की डायलेट हो गई, ठीक। और उसके बाद फिर देखिए टेस्टिकुलर टॉर्सन, तो टेस्टिकुलर टॉर्सन हम पिछली वीडियो में बात किए, ये देखिए, ये देखिए नॉर्मल टेस्टिस ऐसे थे और टेस्टिकुलर टॉर्सन में देखिए ये टेस्टिस ऐसे हो गए, ठीक है। तो ये जो है क्यों होते हैं, क्योंकि ट्यूनिका वेजिनेलिस होती है ये प्रॉपर इसको एडहेयर नहीं कर पाती है, ठीक है, कंजेनाइटली, इस वजह से हमको टेस्टिकुलर टॉर्सन देखने को मिलता है। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब आगे हम बात करेंगे टेस्टिकुलर ट्यूमर्स की।